हमारी लाइफ चुनौतियों से भरी हुई होती है, पर इन चुनौतियों को कम करने के लिए हम कुछ टिप्स को फॉलो करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज कुछ ऐसी ही वीडियो आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ। सर्दियाँ आ चुकी हैं, मतलब मौसम में बदलाव आ चुका है और बार बार पानी गर्म करने वाली प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं तो एक बार एक बोतल को गर्म करके रख लीजिए, इससे गैस भी बचेगी, आपका बार बार पानी गर्म करने का झंझट जो है टाइम ज़्यादा जाता है, इस प्रॉब्लम से भी बच जाएँगे। ये हैक कैसा लगा ज़रूर बताइए। अगला हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, दूध से जुड़ा हुआ है। जब भी हम दूध को गर्म करते हैं अचानक से हमें उसी दूध को यूज़ करना पड़ता है और जो मलाई होती है वो मतलब थोड़ी सी हिल जाती है, अच्छी तरीके से नहीं जमती है, रोटी की तरह नहीं उतरती है, वो मलाई खिल जाती है। तो हम उस मलाई को कैसे इकट्ठा करें? तो लेना क्या है, आपको दूध वाली छलनी आती है, चाय वाली छलनी आती है, उस वाली छलनी से सारी मलाई को उठा के दूसरे भगोने में शिफ्ट कर दीजिए। इससे क्या है, दूध नीचे रहेगा और मलाई सारी की सारी छलनी में ऊपर आ जाएगी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि चाय की छलनी के अंदर काफ़ी मात्रा में मलाई लग जाएगी, तो अब हम क्या करें? तो करना कुछ नहीं है फ्रेंड्स, बिल्कुल मत घबराइए, एक एक बूंद दूध का हिसाब होने वाला है। इस दूध वाली छलनी को आप चाय के अंदर डाल दीजिए और ये काम आप जब ही करिए जब आप चाय बना रहे हैं। इससे हमारी चाय की छलनी भी बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, एक एक बूंद दूध हमारा यूज़ हो जाएगा और आपकी जो चाय होगी उसमें बिल्कुल भी मलाई नहीं जाएगी। अगला टिप्स है फ्रेंड्स, जब भी हम आटा लगाते हैं, जो हमारा काउंटर टॉप होता है, यदि वो वाइट वाला है, वाइट सरफेस है, तो फ्रेंड्स परात से जो केमिकल्स निकलते हैं उसकी वजह से हमारा काउंटर काला सा हो जाता है। तो यहाँ पे दो हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यदि आप आटा लगा रहे हैं, एक तो कपड़ा बिछा लीजिए, कोई भी टावल बिछा लीजिए, उसके ऊपर परात को रखिए। यहीं पे दूसरा टिप्स है, जिस भगोने से हमने मलाई को चेंज किया है, अब सर्दियों में ये प्रॉब्लम खड़ी रहती है, मलाई को, मलाई वाले भगोने को कैसे साफ़ किया जाए और हमारा कोई भी खाने का सामान वेस्ट ना जाए। तो फ्रेंड्स मलाई को आपने चेंज कर लिया, दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब उस दूसरे वाले भगोने में जिसमें से आपने दूध को खाली किया है, दूध को किसी दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर लीजिए और खाली भगोने के अंदर एक कटोरी पानी डाल लीजिए। आपको पानी उतना डालना जितना आटा गूंथने के लिए लगने वाला है। इस पानी को गर्म कीजिए, हाथों की हेल्प से सारी मलाई को, चिकनाई को पोंछ लीजिए और उस पानी को आप आटे के अंदर डाल दीजिए। अब क्या है, आपका आटा भी गुथ जाएगा और भगोना भी बिल्कुल साफ हो गया है।
हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ही इम्पोर्टेंट हैक है आप लोगों के साथ, अक्सर हर घर में यूज़ होता है। फ्रेंड्स, अक्सर हम कुछ ना कुछ ऑयल का बनाते रहते हैं, लेकिन कुछ हमारे खाने के पार्टिकल्स होते हैं जो तेल के अंदर रह जाते हैं और तेल गर्म होने की वजह से वो जल जाते हैं। अब उस तेल को हम कैसे फ़िल्टर करें, तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको कोई भी टिश्यू पेपर ले लेना है। आप कोई भी पुराना साफ कपड़ा ले सकते हैं, मलमल का कपड़ा लेना भी बेस्ट रहता है। तो टिश्यू पेपर को मैंने यहाँ पे बिल्कुल छलनी की शेप में काट लिया है, जितना छलनी के अंदर आ जाएगा। और आप ज़्यादा तेल आपका गंदा है तो चार जो तह हैं चारों को एक साथ लगा सकते हैं। यदि कम गंदा है तो आप सिर्फ दो ही लेयर का यूज़ करें यहाँ पर। और करना कुछ नहीं है, इन दोनों लेयर को छलनी के अंदर आपको बिल्कुल इस तरीके से एडजस्ट कर देना है कि छलनी के बाहर भी पेपर ना जाए। और इस छलनी को उस डिब्बे के अंदर रखिए जहाँ पे आपको तेल डालना है। और जो जमा हुआ तेल था उसको धीरे से उठाना है ताकि जो गंदगी है, खाने के पार्टिकल्स हैं, वो ज़्यादा हिले ना। और तेल को अच्छे तरीके से छान लीजिए। अब क्या है, जो भी खाने के पार्टिकल्स हैं कुछ कढ़ाई के अंदर रह जाएँगे, कुछ छलनी के अंदर रुक जाएँगे और हमारे पास जो है वो साफ तेल रहेगा। हाँ, यहाँ पे छलनी को टैप नहीं करना है, जो भी तेल छन रहा है वो अपने आप बूंद बूंद करके नीचे जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल फिल्टर ऑयल आपके पास है। अब इस तेल से आप पराठे बना सकते हैं, सब्जी छोंक सकते हैं। यहाँ पे दूसरा हैक और बता रही हूँ, जो टिश्यू पेपर हमने यूज़ किया था, कटा हुआ जो टिश्यू पेपर है, उससे आप इस गंदगी को अच्छी तरीके से पोंछ लीजिए। जब आप बर्तन साफ करेंगे तो जो बर्तन साफ करने वाला स्क्रबर है वो भी गंदा नहीं होगा। तो हुआ ना डबल फायदा यहाँ पे। अगला हैक उन लेडीज़ के लिए है, उन बच्चों के लिए है जो नई नई अपनी किचन को संभाल रहे हैं। फ्रेंड्स, आलू के पराठे और आलू की कचौड़ी बनाने में अंतर होता है। आलू के पराठे बना रहे हैं और थोड़े बहुत फट गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, पर आलू की कचौड़ी यदि आप बनाते हैं और फट गई तो सारा का सारा ऑयल पूरी के अंदर चला जाता है। तो यहाँ पे एक छोटा सा हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जब भी आप पूरी बनाएं, आलू की कचौड़ी बनाएं, तो थोड़ा सा सूखा आटा काउंटर के ऊपर छिड़क लीजिए, जैसे रोटी बेलते हैं। अब क्या होगा कि आपकी कचौड़ी बिल्कुल नहीं फटेगी। और फ्रेंड्स, जब हम आलू को अच्छे तरीके से मैश करते हैं, आलू काफ़ी गर्म होते हैं, हमारे हाथ जलने लगते हैं। तो यहाँ पे एक छोटा सा टिप शेयर कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप कद्दूकस ही करें या आपके पास मैशर ही हो, भाई नई नई गृहस्थी आप संभाल रहे हैं तो यहाँ पे गिलास से आप अच्छे तरीके से आलूओं को मैश कर सकते हैं। और दूसरा रीज़न, यदि आपके आलू मोटे हैं तो कचौड़ी फटने का दूसरा रीज़न ये भी है। तो जब भी आलू की कचौड़ी बनाएं, आलूओं को बिल्कुल बारीक मैश कर लीजिए।
आपकी कचौड़ी बिल्कुल भी नहीं फटेगी। तीसरा रीजन क्यों होता है कि आलू की कचौड़ी क्यों फटती है? हम खड़े मसालों का यूज़ कर लेते हैं या फिर मोटी मोटी प्याज डाल लेते हैं। तो जब भी कचौड़ी बनाएं प्याज मत डालिए, मिर्ची डालें। यदि हरी मिर्च डालें तो इतना बारीक कटें। यदि आपसे नहीं काटना आ रहा है बारीक मिर्ची तो आप रेड मिर्ची को यूज़ कर सकते हैं। धनिया डालें तो धनिए की पत्तियों को डालें, ना कि उसकी डंठल को डालें। इन टिप्स के साथ यदि आप कचौड़ी बनाएंगे तो फ्रेंड्स कभी भी आपकी कचौड़ी तेल के अंदर नहीं ख़राब होगी, नहीं फटेगी। तो अगली बार इन पॉइंटों का ज़रूर ध्यान रखना। कभी-कभी खड़े मसाले या मोटे मसाले या मोटी-मोटी चीज़ें आलू की कचौड़ी के अंदर नहीं डालनी चाहिए। आलू के पराठे के अंदर तो आप कितना भी मोटा प्याज डालिए सब चलता है। अगला हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, दिवाली आने वाली है और हमारा जो सोफे का सीटर होता है, बैठने वाला एरिया होता है, वहाँ पे सिर्फ पाँच लोग बैठ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अपने बैठने के लिए आप सिटिंग स्टूल का वहाँ पे अरेंजमेंट कर लीजिए, क्योंकि कभी-कभी ज़्यादा लोग भी आ जाते हैं। अगला हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, किचन से जुड़ा हुआ है, साफ सफाई से लेके जुड़ा हुआ है। फ्रेंड्स अक्सर हमारी सिंक के पास जो बाउंड्री सी बनी रहती है वाइट सीमेंट की, वो समय के साथ कुछ पुरानी होने लगती है और वो अपने आप ऑटोमेटिक हटने लगती है, हाथ लगाते ही हटने लगती है, और जिसकी वजह से लीकेज की प्रॉब्लम खड़ी होती है, सीलन की प्रॉब्लम खड़ी होती है। तो फ्रेंड्स दिवाली का सीजन चल रहा है, मौका भी है, अक्सर आपके घर में इस तरीके का वाइट सीमेंट मिलता है। यदि रखा हुआ नहीं है तो आप किसी भी शॉप से, मतलब जो पेंट वाली शॉप होती है, वहाँ पर जाइए और एक केजी का वाइट सीमेंट का पैकेट ले लीजिए। अब इसके अंदर एक और चीज़ ऐड करनी है, ये है बिल्कुल फिक्स करने वाली चीज़, जिससे सीलन भी नहीं आती है और इतनी मजबूत पकड़ है इस चीज़ की, क्योंकि ये मैंने अपने घर की काफ़ी चीज़ों में इसको यूज़ किया है। मैं नाम नहीं लूँगी क्योंकि मुझे कॉपीराइट स्ट्राइक का डर रहता है। फ्रेंड्स बिल्कुल भी ये चीज़ ख़राब नहीं होती है, दो तीन साल आराम से चल जाती है। तो जहाँ जहाँ आपको लगता है कि यहाँ से वाइट सीमेंट की लेयर हट चुकी है, जैसे कि बाथरूम है, टॉयलेट है, या फिर हमारा सिंक एरिया है, वॉश बेसिन एरिया है, वहाँ पे तो किनारी पे इस तरीके से एडजस्ट कीजिए। और हाँ, यहाँ पे थोड़ी सी बात का ध्यान देना है, ये मतलब पाँच मिनट के अंदर ही सूखने लगता है, तो जल्द से जल्द इसको अप्लाई कीजिए और फिर किसी सूखे कपड़े की हेल्प से आपको अच्छे तरीके से इसे हटाना भी है। मतलब सिर्फ आपको उतना ही ये एरिए पे लगाना जितने पे ज़रूरत है, बाकी एरिए से हटा देना। जैसे कि सिंक के अंदर अभी ये गिर गया है, तुरंत के तुरंत इसे साफ कर देना है, नहीं तो ये पत्थर बन जाएगा।
इसी तरीके से आप इसी सीमेंट का यूज़, जैसे कि हमारा किचन एरिया है, कहीं कहीं पे दो टाइल्स का जोड़ होता है और वो चीज़ बहुत गंदी सी होने लगती है, काली सी लेयर पड़ जाती है, तो वहाँ पे भी आप इसको अच्छे तरीके से लगा सकते हैं। तो मेरे गैस काउंटर के पास मतलब जो दो टाइल्स हैं, तीन चार टाइल्स हैं, उनके जो जोड़ थे वे खुल गए थे, तो वहाँ पे मैंने इसे यूज़ किया है। टंकी जो होती हैं, टैप होती हैं, उनके मतलब जड़ के अंदर बिल्कुल अच्छे तरीके से मजबूती से इसको लगा दिया है और तुरंत के तुरंत मैं गीले कपड़े से इसे साफ भी कर रही हूँ ताकि मुझे बाद में समस्या ना हो। इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए मेरी सिंक अच्छे तरीके से बिल्कुल सही हो गई है। अगला हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, मनी प्लांट्स। घर में मतलब कुछ अच्छी बातें भी होनी चाहिए, तो मनी प्लांट का जो पौधा है वो इंडोर प्लांट्स है और इसकी केयर करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हमारे घर में धन वृद्धि से जुड़ा हुआ होता है, खुशहाली से जुड़ा हुआ होता है। तो इसकी जो लताएँ होती हैं, शाखाएँ होती हैं, कभी भी इसे नीचे की तरफ को मत लगने लटकने दीजिए। जैसे कि पेड़ की शाखा नीचे को झुक जाती है, वो काम कभी मत करिए। इसका भी एक रीजन होता है क्योंकि हमारा घर हमेशा हम चाहते हैं पैसा बढ़ता हुआ रहे, घर ऊपर की तरफ को चले, मतलब खुशहालियाँ ज़्यादा आएँ। यदि इसकी शाखाएँ नीचे की तरफ को रहती हैं तो हमारे घर में कुछ ना कुछ गलत होता है, ये पॉइंट हमेशा याद रखना। और मनी प्लांट की बेल को ज़्यादा ग्रो करवाना है तो फ्रेंड्स एक और हैक बता रही हूँ। लोहे की जो कील होती है, जो आपके घर में नॉर्मल कोई भी छोटी से छोटी लोहे की कील हो या बड़ी कील हो, उसको मनी प्लांट की जड़ में लगा दीजिए। इसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि जो लोहे की कील है इसमें इतने सारे खनिज तत्व होते हैं और प्लांट्स को जो चीज़ चाहिए वो लोहे से पूर्ति कर लेता है। तो फ्रेंड्स ये छोटे-छोटे से हैक मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। एक और हैक है आज की वीडियो में, आप ज़रूर बताना मुझे कमेंट करके कि आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है। और मनी प्लांट की बेल तो फ्रेंड्स हमेशा अपने घर के लिए लकी ही होती है और इसे सहारा देने के लिए आप इसे कभी भी बांधिए मत, ये भी एक खास टिप्स होता है। इसे आप किसी सेलो टेप की हेल्प से अच्छे तरीके से बस चिपका सकते हैं, बांधिए मत। बांधने से हमारे भी घर की वृद्धि रुकती है। अगला हैक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, इस तरीके के जो खाली डिब्बे आते हैं जिनमें हम बिस्किट रखते हैं या कुछ ऐसा सामान रख लेते हैं, सब्जी भी रख लेते हैं, पर ये बहुत काम के खाली डिब्बे होते हैं। जैसे कि हमारे किचनसे डेली गार्बेज निकलता है, गीला कूड़ा किचनसे बहुत ज़्यादा निकलता है, तो आपको दो बार तो चेंज ज़रूर करना चाहिए अपने किचन का कूड़ा।
और इस तरीके का जो खाली डिब्बा होता है उसमें आप पॉलीथीन को इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं और बाद में पॉलीथीन को उठा के अपने डस्टबिन में डाल सकते हैं। तो ये किचन वाला हैक था। दूसरा हैक है, ये दिवाली का टाइम है फ्रेंड्स, अपने घर में पुरानी चीज़ों को रीयूज़ करने का सुनहरा मौका है। अपने घर की पुरानी से पुरानी चीज़ को भी आप पेंट करके उसे नए जैसा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ध्यान रखिए। So take care friends and bye bye.